हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, ट्रेडिंग में Moving Average का इस्तेमाल हम सभी करते हैं, लेकिन मैं आज आपको ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूं, ऐसा एक Moving Average का सीक्रेट बताने जा रहा हूं जिसका इस्तेमाल करना अगर आपने सीख लिया तो गारंटीड है आपके ट्रेडिंग में बहुत निखार आने वाला है और आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे इस तरह की प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजी आपको मिलती रहेंगी और आपके ट्रेडिंग में निखार आता रहेगा। फ्रेंड्स, बात करते हैं Moving Average की। देखिए, जो भी ट्रेडर्स अपने अर्ली डेज में स्टार्ट ट्रेडिंग को स्टार्ट करते हैं तो अक्सर सुनते हैं Moving Average, Moving Average. तो पहले Moving Average होता क्या है, ये कॉन्सेप्ट समझिए। Moving Average बेसिकली होता क्या है कि जो भी हम नंबर्स ऑफ यूज़ करते हैं उसने उतने का टाइम पीरियड का एक एवरेज होता है। नॉर्मली कोई 15 डेज अगर यूज कर रहा हो तो लास्ट 50 डेज का जो भी एवरेज होगा उसका एक नंबर होगा, उसका एक पॉइंट होगा, उस पॉइंट को कनेक्ट करते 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 वो एक लाइन बनती चली जाती है। ठीक, तो कोई 50 डेज यूज करता है, कोई 21 डेज करता है, कोई 15 डेज करता है, कोई 200 डेज करता है, कोई 5 डेज भी करता है, सबका अपना अलग अलग स्टाइल है। ठीक है, और उसी का यूज़ करके हम बहुत बार जो है ट्रेडिंग करते हैं, लेकिन 90% ट्रेडर्स जो है इसका इस्तेमाल करते हैं और फंस जाते हैं, स्टक हो जाते हैं या लॉस खा जाते हैं। उसके पीछे जेन्युइन रीज़न होता है कि कोई भी स्ट्रेटजी जब काम करते हैं तो उसके पीछे एक दो पॉइंट्स काम करते हैं। हम केवल एक ही पॉइंट को समझते हैं, दूसरे पॉइंट को नहीं समझते हैं, उसकी वजह से हम फंस जाते हैं। तो मैं आज जो स्ट्रेटजी आपको बताने, गारंटी है ये स्ट्रेटजी अगर आपने यूज़ कर ली, और इतनी सिंपल स्ट्रेटजी है। देखिए, स्ट्रेटजी सिंपल कैसे होती है? सिंपल स्ट्रेटजी इसलिए होती है कि अगर आपको एक बार में समझ में आ जाए स्ट्रेटजी और बिल्कुल सामने दिखाई दे तो सिंपल होती है, और जितनी सिंपल स्ट्रेटजी होगी पैसा उतना ही ज़्यादा बना कर देगी, जितना कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजी होगी पैसा बना कर नहीं देगी। कारण क्या होता है कि चार्ट्स पर आप बहुत सारे लाइन्स खींच लेंगे, बहुत सारे इंडिकेटर्स लगा दें, खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे कुछ देर बाद। अगर आपने सिस्टम से थोड़ी देर के लिए हट गए तो फिर खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे, कह रहे हमने कौन सा लाइन को पढ़ रहे थे, कौन सा मूव कर गया था। ठीक है, तो अगर चार्ट्स पे सिंपल आपको एक दो लाइनें हैं तो आपको बहुत आसानी से पता चल जाएगा हाँ यार ये सिंपल लाइन चल रही है और इसके ऊपर हमको बाय करना है, इसके ऊपर सेल करना है। क्लियर? तो ये स्ट्रेटजी बहुत ही सिंपल है। इसको पूरी स्ट्रेटजी समझने के लिए चलते हैं लैपटॉप पे स्क्रीन पे, ताकि आप आसानी से इसको समझ सकें। फ्रेंड्स, आगे लैपटॉप पे स्क्रीन। सब, सबसे पहले बात करते हैं रूल्स के बारे में। किसी भी ट्रेडिंग में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, वो होते हैं रूल्स। क्लियर? जो हम रूल्स फॉलो करने जा रहे हैं, फर्स्ट हमें यूज़ करना है जो Moving Average यूज़ करना है वो यूज़ करना है हमको 50 डेज Moving Average. नॉर्मल होता है क्या है कि Moving Average जितना हम पास यूज़ करते हैं, लाइक अगर 5 डेज करते हैं तो बॉल चिपक के चलता है, 20 डेज करें थोड़ा सा दूर और 50 डेज करें थोड़ा सा दूर, इस तरह हम डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम से यूज़ करते हैं। सेकंड हमको यूज़ करना है जो है कि मूविंग Moving Average पे एटलीस्ट 2 टाइम्स बाउंस हो। ये क्या होता है मैं आपको अभी समझाऊंगा चार्ट पे, तब आपको समझ में आएगा। 2 टाइम्स बाउंस हो एंड थर्ड वन इज कोई भी प्राइस रिवर्सल कैंडल बनती हो। ध्यान रखिएगा प्राइस रिवर्सल कैंडल बननी चाहिए।
प्राइस रिवर्सल कैंडल। अब ये क्या होता है, इस प्राइस रिवर्सल कैंडल में आप बात करते हैं हैमर्स की, बोलिंग शूटिंग स्टार्स की, मॉर्निंग स्टार, इवनिंग स्टार, मतलब अगर अप ट्रेंड है तो और डाउन ट्रेंड दोनों के लिए यूज़ करते हैं। तो बात करें सबसे पहले रूल्स के बारे में। देखिए normally move normally moving average होते क्या है कि सिंपली एक लाइन्स होती हैं आपकी, कभी ऐसे ऐसे बढ़ते हुए चलती रहती हैं। क्लियर? तो इस तरह की लाइन्स लाइन्स होती हैं जो भी हम 50 डेज moving average use करने जा रहे हैं। अब क्या करना, जो सेकंड रूल हमारा है two times bounce. Two times bounce means क्या होता है, कोई भी मार्केट में शेयर चल रहा है तो शेयर आपका मार्केट में नॉर्मली ऐसे मूव करते रहते हैं। अब ये शेयर मार्केट के मूव करते करते सडनली ये मार्केट में इस पॉइंट पे आएगा जहाँ पे आपका moving average है और फिर यहाँ से बाउंस कर जाएगा, फिर से मार्केट मार्केट मूव करेगा, देन आपका आया आगे उस पॉइंट पे और फिर यहाँ से मार्केट जो है फिर से बाउंस कर गया। क्लियर? तो इस तरह से एटलीस्ट जो भी ट्रेड लेने जा रहे हैं वहाँ पे एटलीस्ट टू टाइम्स मार्केट ने बाउंस किया हो, ध्यान रखिएगा। जब ये टू टाइम्स बाउंस कर लेगा तब आपको थर्ड टाइम मार्केट में यहाँ पर आएगा, तब आपके पास एक प्रोबेबिलिटी होगी कि लास्ट टू टाइम मार्केट ने यहाँ से बाउंस किया हुआ है तो थर्ड टाइम भी यहाँ पे बाउंस करेगा। तो हमको इसी का वेट करना है और फिर हमको ट्रेड लेना है। अगर ये थर्ड टाइम से ज़्यादा फोर्थ टाइम फिफ्थ टाइम हुआ तो, तब तो और अच्छी बात है, जितना ज़्यादा टाइम्स वहाँ पे मार्केट उस लेवल को सपोर्ट लेगा उतना ही अच्छा बात अच्छी बात है, उतना अच्छा मार्केट में मूवमेंट आएगा। लेकिन मिनिमम टू टाइम्स आपके पास होना चाहिए। अब बात करते हैं थर्ड वन जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि नहीं दो टाइम्स मार्केट हमारा बाउंस किया हुआ, थर्ड टाइम श्योर मार्केट यहाँ पे बाउंस करेगा, तो यहीं पर मार्केट में स्टक आप जाते हैं, क्योंकि यहाँ पॉसिबिलिटी है कि नीचे भी आ सकता है। क्लियर? तो यहाँ हमको वेट करना है और एक प्राइस रिवर्सल जो आपका होता है, प्राइस रिवर्सल का वेट करना है। प्राइस रिवर्सल में कैसे अगर हम बात करते हैं बुलिश मार्केट में, तो बुलिश मार्केट हम यूज़ आप सपोज कर देते हैं हैमर कैंडल बनता बन रहा हो, कोई कोई शूटिंग, कोई आपकी बुलिश इंगल्फिंग बन रही हो, कोई आपका मॉर्निंग स्टार बन रहा हो, इस तरह कुछ आपको इंडिकेशन मिलने चाहिए प्राइस एक्शन का, ताकि आपको समझ में आ पाए। अगर यहाँ पे प्राइस एक्शन आपका कुछ भी बन रहा है जिससे आपको लगता है कि हाँ यहाँ से मार्केट रिवर्स कर जाएगा, प्लस यहाँ पर रिस्क एंड रिवॉर्ड जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जितना कम रिस्क होगा उतना ही ज़्यादा आपका रिवॉर्ड होगा, तभी आप अच्छे से इसको प्ले कर पाएंगे और अच्छे से आप इसको समझ पाएंगे। इसको और अच्छे समझने के लिए हम चलते हैं चार्ट में, तो आपको आसानी से आपको समझ में आएगा, क्योंकि ये तो केवल रूल्स थे, जब इसको प्रैक्टिकल उस पर देखेंगे तो आपको और अच्छे समझ में ये आएगा। फ्रेंड्स आगे हम डेस्कटॉप पे, लैपटॉप पे ये हमने H D F C bank का चार्ट ओपन किया हुआ, अभी हम moving average को हाइड कर रहे हैं। क्लियर? ये simply H D F C bank का चार्ट है और आप टाइम में यूज़ किया फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम, आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं, जो भी आपका प्रेफर्ड टाइम है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और सिंपली आप देख रहे हैं मार्केट एक रेंज में चल रहा है, मतलब मार्केट एक ट्रेंड में चल रहा है, कंटिन्यूस यहाँ से लोअर लोअर जा रहा है। और आप देखेंगे मार्केट एक सर्टेन पॉइंट्स पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे मार्केट जो है रिवर्स हो जा रहा है नीचे। क्लियर? दैट मीन्स यहाँ पे कुछ तो कुछ होगा।
तो इसी को प्ले करने के लिए हम यूज़ करेंगे आइडेंटिफाई करने के लिए Moving Average. अब अगर आप देखें जैसे Moving Average हमने लगाया 50 डेज Moving Average को, तो मार्केट ने इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे मार्केट ने रिजेक्शन लिया और ये तो थोड़ा नीचे ही हो गया, कोई इशू नहीं। क्लियर। तो हमें क्या करना, एटलीस्ट टू टाइम्स। आप देखेंगे कि मार्केट ने one times then two times इसको रिजेक्शन लिया है। That means आप ये ट्रू वैलिड Moving Average का इंडिकेशन हो गया कि हम मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। क्लियर, सॉरी रेजिस्टेंस ले रहा है। अब थर्ड टाइम जब मार्केट यहाँ पर आएगा तो हम यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। एंट्री करने का हम वेट करेंगे किसका, प्राइस एक्शन का वेट करेंगे। और आप ध्यान देखें यहाँ पे प्राइस एक्शन क्या फॉर्म हो रहा है, जस्ट लाइक एक इवनिंग स्टार पैटर्न टाइप का फॉर्मेशन आपका फॉर्म हो रहा है। Then आप सिंपली यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। एंट्री कैसे लेना होता है, जैसे इसका लो ब्रेक होगा आपको एंट्री लेंगे और इसका जो हाई होगा ये आपका स्टॉप लॉस होगा। और आप देखते हैं मार्केट उसके बाद कितना अच्छा मूव दिया। रिस्क रिवॉर्ड भी आप चेक कर सकते हैं कितना अच्छा रिस्क रिवॉर्ड इसमें मिला। क्लियर। एक और चार्ट को समझते हैं, आपको और अच्छे समझ में आ पाएगा। फिर से देखते हैं Moving Average को। आप देखेंगे ये आपका आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट है, इसमें भी 15 मिनट टाइम फ्रेम यूज़ कर रहे हैं। इसमें देखेंगे मार्केट जो है एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे यहाँ पे यहाँ पे रिजेक्शन लेते हुए जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे फिर से हम प्लॉट करते हैं 15 डेज Moving Average और आप देखेंगे जैसे 15 डेज Moving Average प्लॉट किया तो मार्केट ने इसी लेवल को बार बार रिजेक्शन लेते हुए जा रहा है। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा जिग जैक भी हुआ। जिग जैक क्यों हुआ? क्योंकि आप मार्केट में इस तरह के फॉल्स ब्रेकआउट भी होते हैं जहाँ पे आपको बचना होता है। तो इस तरह का फॉल्स ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पे कोई इंडिकेशन आपको नहीं मिलेगा तब आप एंट्री नहीं कर पाएंगे। तो ये आपको एक सिनारियो होता है कि जहाँ पर आपको एंट्री नहीं लेना है, बचना है। कैसे दिखाते हैं। अब देखिए मार्केट ने एक बार यहाँ पर सपोर्ट लिया, देन सेकंड टाइम आप सपोर्ट लिया, थर्ड टाइम में मार्केट ने यहाँ सपोर्ट लिया और देखेंगे यहाँ पे आपको एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल भी दिखाई देगी, आपको एक हैमर भी दिखाई देगा। दैट मीन्स आपको प्राइस एक्शन यहाँ पे क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो रहा है। दैट मीन्स यहाँ पे बायर जो है स्टेप इन हो रहे हैं और बायर्स मार्केट को ऊपर ले आने के लिए ट्राई कर रहे हैं। और हमारा रिस्क रिवॉर्ड कितना सिंपल, इसका लो हमारा रिस्क, हमारा रिस्क होता है और ये हमारा रिवॉर्ड होता है। आप चेक कर देख सकते हैं मार्केट हमको ऑलमोस्ट वन इस टू वन का रिकॉर्ड हमको दिया दिया। क्लियर। आप देखेंगे सेकंड टाइम क्या हुआ, थर्ड टाइम, फोर्थ टाइम क्या हुआ, मार्केट ने इस लेवल को Moving Average को ब्रेक कर दिया। क्लियर, ब्रेक कर दिया। अब फिर हम टेंशन में हो गए, मार्केट ने ब्रेक कर दिया। हम सोच रहे थे क्या मार्केट यहाँ से रिवर्स कर ले, कि यहाँ पे रिवर्सल का कोई भी हमको यहाँ पे वो नहीं मिल रहा है, इंडिकेशन नहीं मिला कि मार्केट यहाँ पे बायर्स जो स्टेप इन हो रहे हैं। जब जब तक इसमें बायर्स स्टेप इन नहीं होता तब हम वेट करेंगे मार्केट को रिवर्स होने के लिए, और जब मार्केट में एक बार स्टेप इन होंगे बायर्स फिर हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। और देखें फाइनली क्या हुआ, जो ये रेंज बनी थी इसको मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट किया एक bullish big bullish engulfing candle के साथ में। क्लियर। आपको एक और चार्ट समझाते हैं, ये है विप्रो का चार्ट है ताकि आपको और समझ में आ पाएगा। आप देखेंगे विप्रो के चार्ट में सिंपली मार्केट क्या ले रहा है आपको, मार्केट यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे रिजेक्शन ले रहा है बार बार। क्लियर, दैट इज समथिंग, यहाँ पे कुछ है मार्केट के लिए, तो आप हम प्लॉट करेंगे 15 डेज Moving Average को, और जैसे आप 15 डेज Moving Average को प्लॉट करेंगे तो आप देखेंगे मार्केट इसी लेवल को प्रॉपरली क्या है रिजेक्शन लेते हुए मार्केट ऊपर जा रहा है। क्लियर। अब आप इसको देखेंगे अगर यहाँ पे ध्यान से तो मार्केट ने वन टाइम यहाँ पर रिजेक्शन लिया, सेकंड टाइम यहाँ पर, थर्ड टाइम यहाँ पर रिजेक्शन हुआ। आप देखेंगे थर्ड टाइम कैंडल स्टिक फॉर्मेशन, थोड़ा सा इसको हम और बड़ा कर दें, ताकि आपको और अच्छे से समझ में आएगा। आप देखें थर्ड टाइम में क्या किया मार्केट ने, ऑलमोस्ट एक इनसाइड बार कैंडल बनाया आपका बिल्कुल सपोर्ट पे, और फिर मार्केट ने यहाँ से ब्रेकआउट कर दिया। सिंपली आपका एंट्री कहाँ बनता है, इसके ऊपर आपका एंट्री बनती है, इस, इसके लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस बनता है। और इसके बाद आप देखते हैं मार्केट ने कितना यहाँ पे रिजेक्शन दिया, कितना बड़ा रैली दिया। नेक्स्ट टाइम फिर से मार्केट आपका यहाँ पर आया, आप देखेंगे मार्केट ने अगेन यहाँ पे रिजेक्शन लिया और रिजेक्शन लेते ही बिग बुलिश आपकी इंगल्फिंग कैंडल बनी और इसके ऊपर मार्केट चला गया। फिर आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट ने अगेन यहाँ पर रिजेक्शन आया सपोर्ट लेने के लिए और एक बिग बुलिश आपकी माराबाजू टाइप की कैंडल बनी, एंगल्फिंग कैंडल भी आप बोल सकते हैं पूरी कंप्लीट, और इसके ऊपर मार्केट फिर यहाँ से रॉकेट की तरह ऊपर उड़ गया। क्लियर? तो इस ये बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है, ध्यान रखिएगा, इतना सिंपल है कि सबको विजिबल है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम इस स्ट्रेटजी को सिंपल विजिबल है उसको हम प्ले ही नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं, हम फैंसी सेटिंग्स ढूंढते हैं, जैसे बहुत सारे चार्ट्स में इंडिकेटर्स हो, बहुत सारी लाइनें हो, हम उस तरह के indicator सर्च करते हैं जो हमें पैसा बना कर देंगे, लेकिन गारंटी उस तरह के इंडिकेटर्स आपको कंफ्यूज करते हैं, पैसा बना कर नहीं देते, क्योंकि एक indicator तो कुछ और कहेगा, दूसरा indicator कुछ और कहेगा, और जब तक आप उसमें एंट्री लेने का टाइम है तब तक मार्केट उतना ऑलरेडी रन कर चुका होगा, तो ऑलरेडी हम लेट हो चुके होते हैं। क्योंकि जब भी आप किसी भी मूवमेंट के, प्राइस मूवमेंट का, चाहे अपवर्ड हो चाहे डाउनवर्ड है, जब तक उसके नीचे अगर बॉटम पे पकड़ लेते हैं, अगर आप बॉटम पकड़ेंगे तो आपको क्या होगा, रिस्क बहुत कम होगा और रिवॉर्ड बहुत बड़ा होगा। लेकिन जब वो ऑलरेडी वो रन कर चुका है फिर हम पकड़ेंगे तो ऑलरेडी हमारा रिस्क ज़्यादा हो जाता है और रिवार्ड भी उसके मुकाबले क्या होता है, हमारा कम हो जाता है। तो इसलिए किसी भी ट्रेंड को स्टार्टिंग में पकड़ने के लिए यह बहुत अच्छा टूल होता है Moving Average, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो डिटेल्स आपकी पूरी इस स्ट्रेटजी के बारे में, यानी 15 डेज Moving Average के बारे में, कैसे इस स्ट्रेटजी का आप यूज़ करें, इसका आप बैक टेस्ट करिए, एटलीस्ट 1 मंथ या 2 मंथ इसको इस्तेमाल करिए, बैक टेस्ट करिए। जब आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए तब इसको आप ट्रेड करना स्टार्ट करिए। उससे पहले आप पेपर ट्रेड करिए ताकि आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए। फिर ट्रेडिंग का सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला यही है, जितना आप बैक टेस्ट करेंगे, मैं बार बार अपने हर वीडियो में इसीलिए कहता हूँ कि जितना आप बैक टेस्ट करेंगे उतना ही आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, और जितना आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा उतना ही ज़्यादा आप पैसा कमा पाएंगे। क्योंकि जब कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा तो आप क्वांटिटी बढ़ाएंगे, और सारा खेल क्वांटिटी का है, ध्यान रखिएगा, सारा खेल जो है क्वांटिटी का है। जितना ज़्यादा क्वांटिटी होता है उतना ज़्यादा प्रॉफिट, क्योंकि मूवमेंट्स तो उतना ही होता है, 10 पॉइंट होना है तो 10 ही पॉइंट होगा। स्मॉल ट्रेडर्स तो दस, दस रुपये के देखिए खुश रहता है, स्मॉल बड़ा ट्रेडर जो है उसी 10 पॉइंट में करोड़ों रुपए बना लेता है। बस फ़र्क यहाँ पर है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता है वीडियो को पसंद आएगा, आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसका एक लाइक तो जरूर बनता है। और अभी तक हमारे Telegram चैनल को आपने ज्वाइन नहीं किया है तो जरूर ज्वाइन कर ले, उसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है जहां पर मैं ट्रेड्स को अपडेट करते रहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए trading strategy के बारे में, तब तक पूरा वीडियो देखने के प्यारपूर्वक धन्यवाद।